दोस्तों, यदि किसी को खांसी आ रही है और वो खांसी ठीक नहीं हो रही, कई सारे सिरप उपयोग कर चुके हैं, लेकिन वो खांसी आप प्रॉपर जान नहीं पाते कि कितने टाइप की खांसी होती है और कौन सी खांसी में कौन सा सिरप दिया जाता है, तो उनकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें टाइप कफ यानी खांसी के प्रकार, तो खांसी जो होती है वो दो प्रकार की होती है। एक होती है ड्राई कफ, दूसरी होती है वेट कफ। ड्राई कफ जिसको कहा जाता है सूखी खांसी, वेट कफ जो कि गीली खांसी होती है, इसमें बलगम युक्त जो है वो कफ आते रहते हैं। अगर हम बात करें इसमें, जैसे कि आपने देखा होगा सूखी खांसी के कंडीशन में जो माउथ होता है वो पूरी तरह से ड्राई हो जाता है, यानी सूखापन रहता है। जो हमारा गला का रीजन होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा दर्द होने लगता है। हमारी जो पसलियाँ होती है उनमें भी काफ़ी ज़्यादा दर्द देखने को मिलता है। साथ साथ ब्रीदिंग की प्रॉब्लम यानी सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, उस बंदे को कन्फ्यूज़न क्रिएट होने लगता है, वो थका थका सा महसूस करने लगता है। साथ साथ उसकी जो हार्ट रेट है वो भी फास्ट होने लगती है और ये सूखी खांसी जैसे कि गला छीलने वाला खांसी लगने लगता है। वहीं अगर हम बात करें गीली खांसी, तो गीली खांसी जो मेनली देखा गया है जब कोल्ड का मौसम आता है तब ज़्यादातर गीली खांसी की प्रॉब्लम होती है, या किसी को फ्लू है, वायरल फ्लू की प्रॉब्लम की वजह से भी उसको गीली खांसी आ सकती है। लंग में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है तब ये प्रॉब्लम हो सकती है। सिस्टिक फाइब्रोसिस की प्रॉब्लम में भी बलगम युक्त खांसी आती है। सीओपीडी की प्रॉब्लम जिनको रहती है उनको भी बलगम की, की खांसी आती रहती है। ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है या ब्रोंकियोस्टैटिस की प्रॉब्लम है तो उनमें जो है वो बलगम युक्त खांसी आती है। अब हम बात करेंगे किस प्रकार से आप देख के जान सकते हैं कि ड्राई कफ में और वेट कफ में कौन सी जो है वो सिरप दी जाती है। तो सबसे पहले ड्राई कफ की बात करें यानी सूखी खांसी। सूखी खांसी में ऐसे सिरप दी जाती है जिसमें एम्ब्राक्स हो सकता है या डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हाइड्रोक्लोराइड या फेनिल जो हो सकती है, या सीपीएम जिसको क्लोरोफेनामाइन मैलेट कहा जाता है, और साथ में मेंथॉल भी हो सकती है। अगर ये कॉम्बिनेशन की सिरप मिलती है तो ये सिरप जो है वो सूखी खांसी के लिए बेहद असरदार होती है। मार्केट में आपको कई सारे ब्रांड नेम से जो है वो सिरप मिल जाएंगे, जैसे कि टोरेक्स हुआ, टोरेक्स जो है वो एक आयुर्वेद वाला आता है, टस्की हुआ, या आपने कोडिस्टार डीएस का नाम सुना होगा, तो जिसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हुआ, एम्ब्राक्सिल हुआ, या सीपीएम की कंपोजिशन होती है वो खासकर सूखी खांसी में दी जाती है। वहीं अगर हम बेड काफ़ी की बात करें, यानी जैसे कि अगर किसी को गीली खांसी आ रही है तब उस कंडीशन पे किस प्रकार के सिरप दी जाती है, तब उस कंडीशन पे खासकर लीवोसाल्बुटामोल, एम्ब्रॉक्स, गुआइफेनेसिन या मेंथॉल के कंपोजिशन युक्त सिरप जो है वो मार्केट में अवेलेबल है, उनको दी जाती है। तो ये ज़्यादातर गीली खांसी में उपयोग की जाती हैं, जैसे कि आपने बेनाड्रिल हुआ, टोरेक्स आता है हर्बल, और कई सारे, जैसे कि आपने टस्क्यू एल एस या आस्थाकाइंड एल एस का नाम सुना होगा, जिसमें लीवोसाल्बुटामोल रहता है, साथ में मेंथॉल गुआइफेनेसिन रहती है, तो वो सिरप जो है वो गीली खांसी में उपयोग की जाती है। आई होप दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो। अगर ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ऐसी वीडियो और चाहिए तो हमें comment करके ज़रूर बताएं। थैंक यू दोस्तों।